नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News. मैं प्रीति दयाल आपके साथ। 10 बजे के इस खास बुलेटिन में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। तो चलिए सीधे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के लिए आज का दिन बेहद ही खास माना जा रहा है। दरअसल लैंड फॉर जॉब स्कैम मामले में आज दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई होने वाली है। आज यदि कोर्ट में तेजस्वी यादव के खिलाफ दाखिल किए गए चार्जशीट को एक्सेप्ट कर लिया जाता है तो तेजस्वी यादव को जमानत लेनी पड़ेगी। उधर गोपालगंज के तत्कालीन डीएम जी कृष्णैया हत्याकांड में उम्र कैद की सजा पाए पूर्व सांसद आनंद मोहन की रिहाई के मामले में सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई होगी। जस्टिस जे एस पारदीवाला और जस्टिस सूर्यकांत की बेंच में इस मामले पर सुनवाई होगी। इस दौरान यह तय होगा कि आनंद मोहन की रिहाई बरकरार रहेगी या फिर रद्द होगी। इधर राज्यसभा सांसद सुशील मोदी ने राहुल गांधी को निशाने पर लेते हुए कहा कि मोदी सरनेम वाले पूरे समुदाय को चोर बताकर हजारों लोगों का अपमान करने के केवल एक मामले में राहुल गांधी की सजा स्थगित हुई, लेकिन बिहार सहित कई राज्यों में उनके विरुद्ध कई ऐसे मुकदमे चल रहे हैं। मोदी सरनेम के कारण मेरा भी अपमान हुआ है, इसलिए मैंने भी उनके विरुद्ध पटना में मानहानि का मुकदमा दर्ज कराया है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर, जहां बिहार में जातिगत जनगणना का सर्वे पूरा हो चुका है। अब डाटा एंट्री का काम किया जा रहा है, जो कि सिर्फ आधा यानी कि 50 फीसदी ही बाकी रह गया है। जल्द ही घर घर जाकर सर्वे में इकट्ठा किए गए डाटा को पोर्टल पर चढ़ा दिया जाएगा। माना जा रहा है कि बिहार में जातिगत जनगणना के आंकड़े जल्द ही सरकार को मिल जाएंगे। इधर पटना गंगा पथ का दूसरा फेज पीएमसीएच से लेकर गाय घाट तक अगस्त में जल्द ही शुरू होने वाला है। इसके लिए गाय घाट का डाउन रैंप तैयार किया गया है। गंगा पथ के दूसरे फेज का सीधा फायदा पटना शहर से पटना सिटी इलाके में हर दिन आने जाने वाले 2 लाख लोगों को मिलेगी। वहीं बिहार में 9 अगस्त तक मानसून मेहरबान रहेगा। मौसम विभाग ने आज 11 जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया है। प्रदेश के 6 जिलों में भारी बारिश को लेकर के ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं 5 जिलों में भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। अगस्त में पहली बार जोरदार बारिश से उमस भरी गर्मी झेल रहे पटना वासियों ने राहत की सांस ली है।
अगली खबर झारखंड से है, जहां स्मार्ट मीटर लोगों के लिए राहत नहीं बल्कि आफत बन गई है। राजधानी रांची में आनन फानन में स्मार्ट मीटर तो लगाए जा रहे हैं, लेकिन उपभोक्ताओं को विगत चार से पाँच महीने से बिजली बिल नहीं मिल रही है, जिससे स्मार्ट मीटर लोगों के लिए भारी परेशानी का सबब बन गया है। वहीं सीएम हेमंत सोरेन ने केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधते हुए कहा कि पिछले वर्ष राज्य ने सुखाड़ झेला है, इस वर्ष भी सुखाड़ की स्थिति बन रही है, पर केंद्र सरकार से अपेक्षित सहयोग नहीं मिल रहा है। विपक्ष लगातार षड्यंत्र रचते हुए काम नहीं करने देने का उपाय ढूंढता रहता है। हालांकि विपरीत स्थिति में भी सरकार राज्य को मजबूत बनाने में लगी है। इधर भारत और वेस्ट इंडीज के बीच खेली जा रही पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का तीसरा मुकाबला आज गुयाना के प्रोविडेंस स्टेडियम में खेला जाएगा। टीम इंडिया सीरीज में पहले ही शुरुआती दो मैच गंवा चुकी है। वहीं अगर टीम इंडिया आज भी वेस्ट इंडीज के खिलाफ तीसरा टी ट्वेंटी गंवा देती है तो सत्रह साल पुराना रिकॉर्ड धाराशायी हो जाएगा, क्योंकि टीम इंडिया ने वेस्ट इंडीज के खिलाफ पिछले सत्रह सालों में कम से कम तीन मैचों की किसी भी सीरीज में शिकस्त नहीं झेली है। शाहरुख खान की फिल्म जवान का फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। हालांकि अब इस फिल्म को लेकर उल्टी गिनती शुरू हो गई है, क्योंकि शाहरुख खान ने आज सोशल मीडिया पर एक नया पोस्टर जारी किया है। साथ ही शाहरुख खान ने अपने पोस्टर में फैंस को अपनी फिल्म के इस कैरेक्टर को लेकर खास बात कही है। उन्होंने कहा कि मैं अच्छा हूं या बुरा, तीस दिन के बाद जानना। यानी फिल्म में शाहरुख खान इस बार नेगेटिव रोल में होंगे या नेगेटिव बनकर कुछ पॉजिटिव कर जाएंगे, ये जानना काफी दिलचस्प होने वाला है। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बिहार झारखंड से जुड़े तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहे Darsh News के साथ। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही हम Twitter, Instagram और Facebook पर भी उपलब्ध है, तो वहां पर भी जाकर आप हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ ही हमारी खबरें आपको कैसी लगती है हमें कमेंट कर जरूर बताएं।